विराज के गले लग आखिर क्यों फूट फूट कर रोई साई गुमे किसी के प्यार के आने वाल एपिसोड में आएगा एक बड़ा ट्विस्ट जिसमें हम देखेंगे कि साई काफी जादा परिशान है और जब वो विराज को अपने सामने देख भी है तो नहीं समाल पाते खुद को विराज के गले लग कर खूब फूट फूट के रोती है जी हां सही के आखिर क्यों निकले है आसू अब विराज समालेगा सही को क्या होगा गुम्हे किसी के प्यार के आने वाल एपिसोड में बताएंगे आपको हमारे चैनल टीवी विंडो पे लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कि कुछ टेस्ट के रिपोर्ट्स लेने के लिए लेकिन अगर ऐसा क्या हो गया कि सही जैसे ही विराज को देखती है बिलग बिलग के रोने लगती है विराज को गले लगा कर जिसके बाद विराज भी काफी जादा परिशान हो जाता है और वो सही को सभालता है पानी पिला के बाद सही बताती है कि वीजू काका को ब्रेम ट्यूमर है लास्टेज का जी हाँ यह सुनके विराट के होश उड़ जाते हैं सही काफी जादा इमोशनल होती है सही कहती है मैं अपने बाबा को भी नहीं बचा पाई कि अब मैं वीजू काका को भी खो दूंगी यह कहते कहते साही काफी जादा रोने लगती है जिसके बाद विराट साही को समालता है और बोलता है मैं तुम्हारा साथ दूंगा ये सच वीजू काका को बताने के लिए अब साही और विराट में मिला लिया हाथ वीजू काका का सच बताने के लिए जी हाँ अब क्या होगा गुमे किसी के प्यार के आने वाले एपिसोड में क्योंकि जहां एक और वीजु का का बिमार है तो वहीं दूसरी और अमबा काफी जादा डड़ी हुई है वीजु से क्या होगा गुमे किसी के प्यार के आने वाले एपिसोड में आपको है कितना इंतिजार? कॉमेंस में जरूर बताईएगा बाकी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए चालिए पर नहे हैं तो चालिए को सब्सक्राइब कीजिए